दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि आपका hibiscus का प्लांट गर्मियों में ज़बरदस्त रूप से फ्लावरिंग करे, फूलों के साइज़ अच्छे हों, तो आपको अभी स्प्रिंग सीज़न यानी February में तीन कामों को करना बहुत ज़रूरी है। इन्हीं तीन कामों के ऊपर डिपेंड करती है पूरी आपकी गर्मियों की प्लांट की ग्रोथ। तो कौन-कौन से तीन काम हैं मैं करने जा रही हूँ अपने प्लांट के संग, आप भी कर सकते हो, चाहे आपका प्लांट ज़मीन में लगा हो, गमले में लगा हो या फिर किसी भी वैरायटी का प्लांट हो। दोस्तों, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. विंटर के समय प्लांट की हालत थोड़ी सी ख़राब हो जाती है। कई बार जो है कलियां फूल तो आते रहते हैं, लेकिन जो है पत्तियां पीली होती रहती हैं और जो ब्रांचेस हैं ये भी बहुत पतली पतली हो जाती हैं, क्योंकि इनके जो ग्रोथ के हार्मोन्स होते हैं वो दोस्तों स्लीपिंग अवस्था में चले जाते हैं। अब हमें जो है इनको ग्रो ग्रोइंग हार्मोन्स को जगाना है, बढ़ाना है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले आप ये करो कि प्लांट के आसपास जो भी गंदगी है उसको साफ़ कर दीजिए। अगर कोई जंगली पेड़ पौधा घास लगी है उसको हटा दीजिए। मैंने जो है पोर्चुलाका इसमें सेव किया था, हटा करके अब दूसरी जगह लगा लेंगे। अगर आपने कोई मल्चिंग कर रखी है उसको रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए। सूखी पत्तियाँ फूल हैं वो हटा दीजिए और प्लांट के आसपास सफाई करके थोड़ी सी मिट्टी को ढीला कर दीजिए, खोल दीजिए। इससे दोस्तों क्या होगा, अगर कोई इसमें चींटियां होंगी या चींटी के बच्चे होंगे तो वो भाग जाएंगे, हट जाएंगे और कोई फंगस भी ग्रो हो रही होगी तो वो भी मतलब हट जाएगी वहाँ से, क्योंकि सूरज की रोशनी अब डायरेक्ट पड़ने लग जाएगी और प्लांट की जो नीचे छोटी-छोटी सी पत्तियाँ स्टेम्स निकल रही हैं इनको भी हटा दो। तो पहला काम दोस्तों सफाई का हो गया है। दूसरा ज़रूरी, सबसे ज़रूरी काम दोस्तों है कि प्लांट की प्रूनिंग करना है। Hibiscus के प्लांट में जो फूल आते हैं दोस्तों हमेशा नई डालियों में ही आते हैं, तो प्लांट की प्रूनिंग कर दीजिए। जो प्लांट में बहुत छोटी-छोटी सी ब्रांचेस निकल रही हैं उन सबको हटा सकते हैं। जो सूखी टहनियाँ हैं उनको भी हटा दीजिए। कई बार होता है कि hibiscus के प्लांट में जो है एक ही जगह से कई सारी डालियाँ निकलती हैं। देखिए ज़मीन में लगा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन जब गमले में कम स्पेस में लगाते हैं दोस्तों तो उनमें से एक आध डाली को आप हटा सकते हो। जो डाली आपको मजबूत रह लगती है उसको छोड़ दीजिए और पतली टहनी को हटा दीजिए। कम ब्रांचेस रखिए, स्ट्रॉन्ग ब्रांचेस रखिए, क्योंकि स्ट्रॉन्ग ब्रांचेस में हमेशा फूलों के साइज़ बड़े-बड़े आते हैं। पतली पतली टहनियाँ रहेंगी तो छोटे-छोटे फूल आते रहेंगे, तो हमेशा मजबूत रखिए।
प्रूनिंग कितनी करनी है ये आपके प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है। वैसे तो अच्छी प्रूनिंग कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाती है। साथ में अब आपने जो टहनियाँ फाइनल रखी हैं प्लांट को ग्रो करने के लिए, ऊपर से उनको भी थोड़ा थोड़ा प्रून कर दीजिए। इससे फ़ायदा ये रहेगा दोस्तों, इन्हीं जो मजबूत टहनियाँ आपने छोड़ी हैं, इन्हीं में से जो नई डालियाँ निकलेंगी उसमें जो है फूल आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो प्लांट की प्रूनिंग हर हालत में करिए ताकि नई ग्रोथ होए और नई ग्रोथ में नए फूल आएँ। तो ये देखिए मैंने सारी प्रून कर दी हैं। अच्छा, क्या होता है प्लांट के बीच में भी काफ़ी छोटी छोटी टहनियाँ रहती हैं जो आपस में एक दूसरे को क्रॉस करती रहती हैं। जैसे ये देखिए, ये आपस में क्रॉस कर रही है, ये अंदर की तरफ ग्रो होगी तो इसको हटा दे रहे हैं क्योंकि आगे जब ये ग्रो होगी ना तो प्रॉब्लम करेगी। अगर आप बहुत एक्सपर्ट नहीं हो तो बहुत अच्छे से कटिंग वटिंग नहीं आती है तो कई बार ठूट टाइप के निकल आते हैं, तो अगर कोशिश हो तो इस समय भी ठीक कर लीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, जो सेंटर बीच होता है ना hibiscus के प्लांट का, वो थोड़ा सा खुला हो जाता है, उसमें हवा का सर्कुलेशन अच्छा होता है। आगे जो है गर्मियों में इसमें पत्तियों की ग्रोथ फास्ट होगी, तो अगर बहुत डाली रहेंगी तो बीच में जो है कंजस्टेड हो जाता है, हवा का सर्कुलेशन रुक जाता है। इसके बाद एक और ज़रूरी काम थर्ड नंबर का दोस्तों, वो ये है कि आप अपने प्लांट के आसपास की मिट्टी कम से कम चार पाँच इंच या जितनी आप निकाल सकते हो आसानी से उतनी निकाल दीजिए, पूरी उतनी निकाल दीजिए, फेंकिएगा नहीं। इसके बाद इसमें लीजिए सरसों की खली, पाउडर फॉर्म में भी रह जाए, छोटे छोटे पीसेस में रहे ज़्यादा अच्छा है, ऐसे पाउडर या छोटे पीसेस में बड़े मत रखिएगा। फिर आप जो है प्लांट के चारों तरफ डालो। इसको मैं जो हूँ अंदाज से थर्टी ग्राम्स के लगभग जो है डाल दे रही हूँ। देखिए पूरी तरीके से मिट्टी में मिक्स कर दी है। फिर ये जो मिट्टी निकाली थी यही इसके ऊपर वापस डाल रहे हैं। इससे दोस्तों ये सरसों की खली है वो अंदर नीचे जड़ों के पास जाकर डिकम्पोज होगी, वहीं माइक्रोब्स काम करेंगे और वहीं पर ही जो है उसके न्यूट्रिएंट डायरेक्ट रिलीज होंगे। ऊपर से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ना कीड़े मकोड़ों की ना फंगस की। फिर साथ में आप जो है ऊपर से एक खाद दो, ये ज़रूर करिएगा। ये दोस्तों थर्ड ज़रूरी काम हम आपको बता रहे हैं। खाद डालने में ये है कि आप चाहो तो कंपोस्ट, जो किचन कंपोस्ट होती है वो भी डाल सकते हो, बर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हो, और कुछ नहीं मिलता है तो गोबर खाद डाल दो। ये तीनों ऑप्शन हम कर बता रहे हैं आपको। ये आप ज़रूर करना इस समय, क्योंकि दोस्तों इसी खाद पर, इसी प्रूनिंग पर, सफाई पर ही आगे की ग्रोथ डिपेंड करती है। तो यहाँ पर जो है मैं अभी अपने दो प्लांट के संग कर रही हूँ। तीसरा प्लांट जो है मुझे रिपोर्ट करना है। अगर आप रिपोर्टिंग का वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना ताकि मैं उसका वीडियो शूट कर लूँ।
इस और दोस्तों आप जानते हैं फरवरी में ए, हम आपको ये बोनस टिप दे रहे हैं, मिलीबग्स का अटैक बहुत ज़्यादा होगा तो आपको प्लांट पर नज़र ज़रूर रखनी होगी। नज़र, क्योंकि अगर एक दो मिलीबग रहे आपने उसको तुरंत हटा दिया तो वो कम नहीं इतना बढ़ेगा और बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो फिर वही है कि आपको नीम ऑयल का यूज़ करना पड़ेगा। एक समय ऐसा भी आता है कि नीम ऑयल भी फेल हो जाता है, तब आपको केमिकल पेस्टिसाइड का यूज़ करना पड़ेगा। तो बेटर यही होगा कि जब कम मिलीबग्स रहें तुरंत हाथ से हटा देना, प्लांट पर थोड़ा ध्यान दिए रहना, प्लांट आपका ग्रो करता रहेगा। अभी ये दोस्तों फुल सनलाइट में ही यहीं पर रखा रहेगा। Hibiscus प्लांट की बढ़िया ग्रोथ के लिए आपको कम से कम फाइव आवर्स की सनलाइट ज़रूर देनी है। अच्छी फ्लावरिंग में इसमें कौन सी खाद डाली जा सकती है उस पर आपको आगे एक सेपरेट वीडियो मिलेगा। वीडियो पसंद आया हो तो थम्स अप दे देना। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।